नमस्कार दोस्तों, स्वागत आपका फिर से हमारी यूटूब चैनल लव एश्टो रोजी देवतरशिन में आज का जो हमारा वीडियो हैं दोस्तों कि पति को कैसे खुश किया जाता है और पति को कैसे अपने प्यार में पागल करें या पति को कैसे शंतुष्ट करें अपने क्या आपके पति आपसे नाराज रहते हैं आपसे खफा रहते हैं बात बात पर आपसे लड़ाई जगड़े करते हैं जिससे परिशान होकर आप आज वीडियो पर आए हैं और आपने सर्च किया कुछ ऐसे तरीके की जिनसे पति खुश हो जिनसे आपके रिष्टे में तना और रिष्टा मजबूत बने और आज आपने सर्च किया कुछ ऐसा उपाय टोटका या कुछ ऐसे तरीके आपको मिल जाए जिनसे पती का आप प्यार पा सकते हैं तो आज आप बिल्कुल सही वीडियो पर आये हैं बस वीडियो को आपको लास्तक देखना है दोस्तों पती-पतिनी का रिष्टा ऐसा होता है अगर पती-पतिनी के रिष्टे में विश्वास है तो एक बूंद भी समंदर की हरायों की तरह होता है अगर पती-पतिनी का रिष्टे में विश्वास नहीं है तो समंदर भी सूखा नजर आता है दोस्तों अगर आप अपने पती पती ने के रिष्टे से परिशान हैं आप अपने पती को जो मान सम्मान देते हैं लेकिन आपको पती से मान सम्मान नहीं मिलता और आप इस बात से दुखी हैं कि ऐसा क्या हो पती आपकी वश में हो या आपको प्यार करने लगे इसके लिए आपको कुछ तरीके और टिप्स अपनाने होगे आपको अपने कमरे में परदे हलके गुलावी रंग आपको अपने कमरे में लगाने चाहिए साथ में आपको देशी गुलाव चमपा चमेली बेला आदी की सोगंद कमरे में फिलाने चाहिए पती नी आपने बैडरूम में पलंग की चादर सफेद या गुलावी रंग की ही इस्तमाल करे इससे पती का अट्रैक्शन आपकी तरफ बढ़ेगा दोस्तो यदि मंगल की तरफ से पती की गरबली चल रही हो राशी में तो आपको कमरे में लाल रंग का पेंट करवाना चाहिए इससे पती का गुसा शान्त होता है और पती आपकी तरफ खीचे चले आते है अगला तरीका दोस्तो यह है दिवार पर कभी भी तामबे की धातू से बने कोई भी वस्तू या कोई भी ऐसी पेंटिंग ना लगाई जिससे कि आपके पती पतिनी के रिष्टे में तनाव हो माना जाता है अगर पतिनी अपनी दिकमरे में या दिवार पर किसी भी तामबे की वस्तू से बना कोई भी चीज सामाल लगाती है तो ऐसे में पती का क्रोध भड़ता है और पती का प्यार कम होता है तो ये कुछ त्रीके आपको जो बताये गए हैं इनको अपनाए आप अपने पती पतिनी के रिष्टों को बहतर बना सकते हैं तो और भी नए अन्या टोटके उपाए हम आपको अगली वीडियो में बताएंगे अगर आपको कोई अन्या जानकारी चाहिए तो वीडियो सक्रीन पर नंबर दिया गए है आप कोल करें हम आपको समधान देंगे वीडियो को लाइक शीर अवश्य कर देजी धन्यवाद दोस्तों